नमस्कार, Rajya Sabha TV के विशेष कार्यक्रम Khas Mulakat में आपका स्वागत है। Khas Mulakat की इस कड़ी में आज हम आपको मिलाएंगे जादवपुर से पहली बार चुनाव जीतकर देश की संसद में पहुंची Mimi Chakraborty. Mimi Chakraborty चूंकि बांग्ला फिल्म की मशहूर अभिनेत्री भी हैं। मिमी जी, Rajya Sabha TV में बहुत बहुत स्वागत आपका।
Thank you so much.
आप पहली बार देश की संसद में पहुंची हैं चुन करके। जाधवपुर एक ऐसा क्षेत्र है जहां से मुख्यमंत्री ममता बनर्जी भी कभी सांसद हुआ करती थी। किस तरह के मुद्दों को लेकर आप संसद में जाएंगी और क्या आपका प्लान है वहां पर?
देखिए, मुद्दा तो ऑलरेडी मैं रख चुकी हूँ और बहुत दिन हो भी चुका है कि we are attending the parliament and उसके बाद मेरा जो प्रायोरिटी लिस्ट था जो मैं हमेशा बोलती आ रही हूँ, तो उसको लेकर मैं एक एक करके क्वेश्चन टेबल कर रही हूँ and I am trying to raise the question. Even कल मैं uh, एक इंपॉर्टेंट मुद्दा लेकर uh, मेरे कॉन्स्टिट्यूएंसी की uh, उसको लेकर बात करने वाली हूँ। सो या
चूँकि आप फिल्मी दुनिया से ताल्लुक़ रखती हैं, सियासत में आने का मन कैसे बना? क्या आपने सोचा कि आपको लगा कि एक बार चुनाव में भी किस्मत आजमानी चाहिए?
मैं हमेशा एक चीज़ ये बोलना चाहूँगी कि किस्मत शायद हमेशा से ही अच्छी थी, इसीलिए मैं एक छोटे से गांव की गांव से आई हूँ, एक छोटी सी शहर की लड़की हूँ। जब नॉर्थ बंगाल की जलपाईगुड़ी से आई थी तब विश्वास था मन पे, जो मन में जो कुछ कर पाऊँ, शायद कुछ अलग करना है। तब भगवान ने साथ दिया, लोगों ने साथ दिया, लोगों के लिए काम किया, फिल्में बनाई, फिल्में की, लोगों ने सराहा, प्यार किया और ये जगह दी आज। और और पॉलिटिक्स में आने की बात ये देखिए, ये हमारी मुख्यमंत्री की डिसीजन थी। She wanted me to be a part of politics और जादवपुर जैसा कॉन्स्टिट्यूएंसी दिया उन्होंने मुझे, जहाँ पे उन्होंने वो खुद खड़ी हुई थी, उन्होंने उन्होंने खुद चुनाव लड़ा था वहाँ से। तो that was a very prestigious place and दीदी का जब भरोसा था मेरे ऊपर एंड uh, मुझे ये भरोसा था, मुझे ये लगा जो मेरा लोगों के ऊपर भरोसा है और लोगों के लिए काम करना है, फिल्में भी लोगों के लिए काम करना ही होता है और यहाँ पे भी लोगों के लिए ही काम करना होगा। So let's let's see.
Record मतों से जीत हासिल की आपने Jadavpur LOKSabha क्षेत्र से। अभी तक किसी ने शायद इतनी बड़ी जीत हासिल नहीं की। बड़ी उम्मीदें होंगी जनता से आपको, किस तरह से खरा अपने आप को आप उतारेंगी?
देखिए, मेरी उम्मीदें जनता से ज़्यादा हो, होने से भी बढ़कर मुझे लगता है जनता को मुझसे उम्मीदें ज़्यादा है, इसीलिए शायद एक रिकॉर्ड मार्जिन दी है उन्होंने मुझे। आ, मैं जब इस जगह पे आ, लाइक मेरे मेरा जब कैंडिडेचर डिक्लेयर हुआ था तब मैक्सिमम मैंने uh, सुना था जो uh, मिमी अगर तुम इंटीरियर से खड़ी हो जाती तो you have a huge fan following, तो तुम लाइक तुम्हें कुछ करना ही नहीं पड़ता, तुम ऐसे ही जीत जाती। बट uh, सबने कहा जो Jadavpur is very difficult, Jadavpur is very difficult, Jadavpur is very sensitive. But मुझे हमेशा अंदर से एक आवाज़ आती रही कि मैं मुझे करना है। और मैं जब जाती थी लोगों से मिलने, मैं जब कैंपेन करने जाती थी, आ, बहुत गर्मी पड़ती थी उस टाइम, it was 45 degree और कलकत्ता में it is humid and very hot. मैं देखती थी उस टाइम पे भी लोग लाइक 12 बजे तक भी मतलब खड़े हैं दो घंटे से जस्ट मुझे एक बार मिलने के लिए। सो मुझे लगता था ये प्यार है, ये आशीर्वाद जो वो मुझे दे रहे हैं, शायद विश्वास है मेरे ऊपर, शायद भरोसा है मेरे ऊपर, शायद वो जो आंखें मेरे पास आती थी, वो जो हाथ मेरे सर पे रखा जाता था विश्वास लेके, भरोसा लेके, तो मुझे लगता था मुझे इनके लिए कुछ करना है। और आज उन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं उनके लिए कुछ करूं। हमारी मुख्यमंत्री ने हमें आ, मुझे मौका दिया कि मैं उन लोगों के लिए कुछ करूं। सो इससे बढ़ के, इससे बड़ी सौभाग्य की बात तो और कुछ नहीं हो सकती।
तो आपने भी कहा कि लोग आपका शिद्दत से इंतज़ार किया करते थे आपसे मुलाकात के लिए, तो ये आपकी फिल्मी दुनिया से जुड़े होने की वजह से लोग आपका इंतज़ार करते थे या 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 ममता बनर्जी की पार्टी से आप ताल्लुक़ रखती हैं?
जी जी डेफिनेटली। मैं दीदी के लिए uh, 2014 में भी कैंपेन किया है मैंने, uh, अपने लिए नहीं किसी और uh, के लिए, but we were always always a part and parcel of uh, Trinamool. Like uh, we used to go for the campaign, हम कैंपेन पे जाते थे, सपोर्ट करते थे। बट आज जब मैं एक सांसद के रूप में खुद खड़ी हुई हूँ तो डेफिनेटली the आप जो बोल रहे हैं उसका पहला वाला आंसर मैं लूँगी, जो मैं फिल्म बैकग्राउंड से हूँ, लोगों का वो प्यार, वो दुलार, वो विश्वास मेरे ऊपर रहा। एक चेहरे पे विश्वास होता है तो डेफिनेटली दीदी का चेहरा तो है ही, और ऊपर से वो ऐसा कोई कैंडिडेट हो जिन्हें वो जानते हैं, जिन्हें वो जानते हैं, जो एक फेसबुक मैसेज हो या फिर एक इंस्टाग्राम मैसेज हो, एक ट्विटर मैसेज हो, या फिर कहाँ रहती है ये जानते हैं, तो अप्रोचेबल हो जाते हैं। So I think that was the belief they had for me.
Jadavpur की अगर हम बात करें तो पानी की समस्या काफ़ी वहाँ पे पाई जाती है और कहा जाता है कि अगर तीसरा विश्व युद्ध होगा तो वो पानी को लेकर के होगा।
जी जी जी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनकी पूरी कैबिनेट सरकार पानी को लेकर के अभियान चला रही है, सेव द वाटर.
जी।
आप जाधवपुर से नुमाइंदगी करती हैं संसद में, पानी के प्रोटेक्शन, बचाव को लेकर के, संरक्षण को लेकर के क्या रोड मैप है आपका?
जी। सेव, हाँ, जल जीवन है, हम हमेशा यही कहते हैं। जादवपुर में एक बड़ी समस्या है पानी की, ये डे वन से मैंने सुना है। और आज जब मैं खुद वहाँ की सांसद हूँ तो आ, I can see the core of it. क्या हो रहा है, गर्मी इतनी है, वाटर uh, हमारी पॉपुलेशन बढ़ रही है, migration is happening, water level is going down. तो क्या हो रहा है, जहाँ पे हम लोग ने पंपिंग स्टेशन बैठाया हुआ था वहाँ से अभी पानी नहीं आ रहा है, या फिर इंटीरियर्स में क्या हो रहा है, पानी में it's like chemicals are coming, arsenic is coming. So अभी तक I know what to do, I know like what to do, like कहाँ पे कौन सा पंपिंग स्टेशन uh, बनाना है, कहाँ पे ट्यूबवेल्स लगाने हैं, कहाँ पे क्या अलॉट करने हैं, ये मैं ये सारे मैप्ड है, ये सारे रूट रूटेड हैं। Now we are just waiting for the M P LAD fund to get released and मेरे सब कुछ सॉर्टेड है, just the work will be done.
तो कुछ प्राथमिकताएं आपने निर्धारित की हैं कि कुछ पॉइंट्स बनाए होंगे कि जिनके आधार पे आप क्षेत्र का विकास करेंगी?
जी uh, देखिए पॉइंट्स तो बहुत सारे हैं, मैंने डे वन से यही कहा है, अगर आप काम करना चाहो तो काम बहुत है। अगर uh, देखिए बेसिकली मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी एक huge constituency, it's one of the largest constituency Bengal has. So जहाँ की इंटीरियर्स तक है, मतलब I don't know if you know that Canning के थोड़े से पहले आके ख़त्म होती है और बाईपास रूबी थोड़ा सा क्रॉस करते ही main, it's main Jadavpur, it's main Tollygunge, it's main central town of Calcutta, वहाँ से शुरू होता है। फिर न्यू टाउन का एक पोर्शन शुरू होता है जहाँ से फिर भांगोर के इंटीरियर्स हम चले जाते हैं, फिर भांगोर फिशरी साइड है। सो इट्स लाइक स्कैटर्ड, ये फैला हुआ है uh, पूरी तरह। तो अगर आप काम करना चाहो तो आप बहुत कुछ कर सकते हो। uh, हमारी प्रपोजल्स, हमने एक मीटिंग की थी जहाँ पे हम लोग ने सबसे कहा था जो सबसे पहले प्रपोजल देगा, जो सबसे हमारे लोग जाएंगे वहाँ पे काम देखेंगे, हमारे लोग ऑलरेडी देख के आए हैं। So the main first session of files are ready, मतलब हमें कौन सा काम फर्स्ट फंड से करना है, so that is already ready. And the next I मैंने I have many plans but I don't want to say it right now. एक मैं बोलना चाहूँगी कि I want to put जैसे कि sanitary vending machines, I am I thought of thought of installing them. And फिर women health and sanitation is one of the priority, women safety is one of the priority. I'm thinking of installing um, C C T Vs uh, जो कि हम एक जोन पे बैठ के ऑपरेट कर सके, so that people can walk around freely in the जैसे कि पार्क एरिया में बोलिए या फिर uh, कुछ जगह जैसे um, रात को जहाँ पे बहुत सारी चहल पहल होती है वहाँ पे, so that the safety is measured. ये सब हमने सोचा है। We are trying to implant like trying to plant solar lights in the interior. बारिश आए या फिर तूफान आए कोई प्रॉब्लम ना हो, सोल सन तो आएगा ही, धूप तो uh, आएगा ही। So we are thinking all this things. So अभी uh, लाइक इंशाल्लाह सब कुछ आराम से हो, that's it.
चूँकि सरकार इंटरनेशनल सोलर अलायंस का मेंबर भी रहा है और गवर्नमेंट खासकर ये सरकार सोलर को काफ़ी इनकरेज कर रही है, तो अपने क्षेत्र में आप किस तरह का आप सोलर जो लाइटिंग है उसको लेकर के क्या सोचना है आपका?
जी जी जी। देखिए, किस तरह का तो वो मैं अभी एग्जैक्टली आपको नहीं बता सकती because uh, मैं खुद नहीं जानती जो ये किस तरह का होने वाला है, because I have just studied the proposal and I need and मुझे ये पता है कि मुझे सोलर लाइट अगर uh, uh, लगाई जाए तो इलेक्ट्रिसिटी भी सेव होगी। Now we need to see we need to see the proposals, contractor से बात करनी पड़ेगी, क्या कहाँ क्या लगने, कितने लाइट्स uh, होने चाहिए, कितने नहीं, कितने इंटरवल्स में होने चाहिए, ये पूरे uh, देखने पड़ेंगे हमें।
मिमी जी, आप युवा हैं और युवा मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं।
जी
देश की पैंसठ फीसदी आबादी युवाओं की है, तो युवाओं के लिए क्या ख़ास प्लानिंग आपकी है, चूँकि संसद को आप रिप्रेजेंट कर रही हैं?
जी। देखिए, अभी यहाँ पे बैठ के बड़ी बात नहीं बोलना चाहूँगी। मेरे I think my actions should speak, not my words.
फिल्मी दुनिया से आप ताल्लुक़ रखती हैं, जो अब तक का आपका फिल्मी कैरियर रहा है, यहाँ तक पहुँचने में आपको आ, क्या स्ट्रगल करने पड़े, किन संघर्षों का आपको सामना करना पड़ा, क्या उतार चढ़ाव आए?
जी, ये तो एक लंबी स्टोरी है। uh, देखिए, स्ट्रगल सबके जीवन में ही होता है, बिना स्ट्रगल के तो uh, कुछ होता नहीं है आई बिलीव. एंड जब मैंने बिगिनिंग में आपको बोला जो I come from a very small town, so वहाँ पे पढ़ाई लिखाई करना और मेरे फैमिली से स्पेशली it's like पढ़ाई लिखाई is the priority and I also completed my graduation in English honours and all, but मेरा था कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि पढ़ाई किया और एमबीए किया और पीएचडी की ख़त्म हो गई लाइफ, ऐसी नहीं होनी चाहिए। I have to do something big, भीड़ में खोना नहीं है मुझे। So I always had this dream of getting bigger. So मैं जब कैलकाटा आई पढ़ाई करने, तो तभी से मैंने अपना मॉडलिंग स्टार्ट किया and then there was lot of struggle because I started with modelling. मेरे पास uh, जूते खरीदने की भी, स्टिलेटोज खरीदने के भी पैसे नहीं थे उस टाइम, फ़ोटोशूट तो दूर की बात है। तो रूममेट से रूममेट ने अपने फ्रेंड से उधार लेके वो जूते लाए थे ताकि मैं फ़र्स्ट टाइम अपना रैंप चल सकूं। और फिर बेस्ट फ्रेंड का ड्रेस पहन के मैंने रैंप चली थी first time. So it it was like that, ramp के ऑडिशन दिया था first time, so it was like that. And then मैंने अपना फर्स्ट सीरियल किया ऋतुपर्णो घोष uh, के साथ। उसके पहले एक छोटा सा सीरियल किया था and then I got my big break for Rituparno Ghosh thing. उसके बाद इमीडिएटली लाइक मैंने I started with movies and इंशाल्लाह मुझे people loved me and God was kind, बड़ों का आशीर्वाद था, दैट्स इट. बट स्ट्रगल बीच में बहुत सारे थे।
बंगाल की अगर मैं बात करूं तो उसमें बीजेपी की जो स्वीकार्यता है, एक्सेप्टेंस है, वो जनता में बढ़ रही है पश्चिम बंगाल में, क्या वजह मानती हैं आप?
देखिए, now we have a strong opponent और uh, जब स्ट्रॉन्ग ओपोनेंट होगा तो एक चीज़ की एक चीज़ अच्छी हो जाती है उसमें, जो दोनों ही लोगों के लिए काम करना चाहते हैं उस टाइम, द रूलिंग पार्टी बोलिए या फिर ओपोनेंट ओपोनेंट बोलिए, ऑपोजिशन बोलिए। सो, अगर दोनों ही लोगों के लिए काम करें तो लोगों का ही अच्छा होगा और लोग ही आगे बढ़ेंगे। अभी लोगों के लोग this totally depends on people, जो उनका डिसीजन है ये, you we can not implant anything on them. So लोग जो ठीक समझे वही करें। हमारा काम, हमारे गवर्नमेंट का काम यही है कि लोगों के पास रहना। दीदी ने जो लोगों के लिए किया है वो आ, वो कल्पना के बाहर है। अगर आप बंगाल दस साल पहले गए हैं और दस साल बाद गए हैं तो आप डिफरेंस देख पाएंगे। आ, दीदी कोशिश कर रही है, करती है। इवन उन्होंने इतना इतना बदलाव, जो परिवर्तन she says, इतना बदलाव लाया है सब में। एंड I think देखिए क्या कौन कहता है, ऑपोजिशन क्या कहता है क्या नहीं, क्यों हम जानते हैं, हम वहाँ रहते हैं। और <clears throat> आज मैं सांसद बनी हूँ, आज से पाँच साल दस साल पहले भी मैं वहीं रहती थी। तो दीदी को चुना होगा, दीदी के लिए पहला वोट किया होगा, तो कोई तो कारण होगा।
मैडम, हालिया प्रदर्शन की बात करें 2019 के चुनाव में, तो जिस तरह से प्रदर्शन था इलेक्शन में एक पॉलिटिकल पार्टी का होना चाहिए, आपको लगता है कि दीदी का जो जादू है कुछ कम हो रहा है, फीका पड़ रहा है?
जी नहीं, देखिए दीदी का जादू कभी फीका नहीं पड़ सकता बंगाल में। दीदी को सब दीदी मुख्यमंत्री नहीं बोल के, चीफ मिनिस्टर नहीं बोल के, दीदी इसीलिए बोलते हैं क्योंकि आ, अपना मानते हैं। इसीलिए हमारे वहाँ दीदी या फिर दादा बोलना मतलब बहुत जिसको हम लोग अपना मानते हैं उनको कहते हैं, और चीफ मिनिस्टर को हम लोग दीदी बोलते हैं, इसका मतलब ये है we are very much connected to her. और आग, अगर आप इंटीरियर्स पे जाएंगे तो आ, बुज़ुर्ग से बात करेंगे तो वो दीदी छोड़ के और कुछ नहीं जानते। हाँ, अफवाहें फैलने में दो मिनट लगती है, बट हम जानते हैं क्या हो रहा है वहाँ पे, हम जानते हैं दीदी कितना सोचती है उनके बारे में, दीदी कितना करती है उन लोग के बारे में। और और मैं फिर से यही दोहराना चाहूँगी कि दीदी का जादू ना कम पड़ा था ना पड़ेगा।
कितनी फिल्में आपने अब तक की हैं और किस तरह का किरदार निभाना ज़्यादा पसंद करती हैं आप?
That is a difficult question. I guess I twenty twenty two से होगा शायद, ट्वेंटी से अबव है, exactly I don't know the number. And किरदार तो सर सारे अच्छी लगती है, स्क्रिप्ट तो सारे अच्छे लगते हैं जब हम जो मैंने किया है। और कुछ स्क्रिप्ट्स ऐसे हैं जो लगता है जो uh, जो पिक्चरें चली तो वो बहुत दिल के बहुत करीब हो जाती है। कुछ पिक्चरें जो नहीं चलती है आ, लेकिन <clears throat> कहीं पे वो स्टोरी आप अपने शायद आपको कहीं पे बहुत पसंद आ गया होगा, इसीलिए आपने वो पिक्चर की, वो आपके दिल के करीब रह जा, जाता है। तो ऐसे बहुत सारी पिक्चरें मैंने की है, लाइक Nine to ten years in the industry and मतलब एक को चूज़ करना बहुत डिफ़िकल्ट होगा, बट मैं यही बोलना चाहूँगी जो uh, लोगों के लिए, लोगों ने जो प्यार दिया, जो विश्वास भरोसा दिया, जो आशीर्वाद दिया, उसी के लिए आज यही यहाँ हूँ। और काम तो डेफिनेटली चल ही रहा है और इंशाल्लाह चलेगा भी।
आपकी जो पॉपुलैरिटी है, जो लोकप्रियता है, इसमें आपकी राजनीतिक समझ ज़्यादा रोल अदा करती है कि आपका ग्लैमर ज़्यादा रोल अदा करता
हाँ। हम्म, हम्म, हम्म। देखिए, पॉलिटिक्स में तो मैं आज आई हूँ तो उसका पार्ट तो नहीं हो सकता।
है? नहीं, जाहिर बात, लेकिन आप चूंकि सोचती होंगी पहले से तभी आप चुनावी मैदान में उतरी, तो कुछ ना कुछ तो
जी, सी, आ, मैं आ, उतना सोच समझ के मैथमेटिक्स करके कुछ नहीं करती। I am not even that old जो मैं उतना सोचूं कि <clears throat> फ्यूचर मुझे बनाना है। And at the peak of my career I joined the politics. It was not like कि <clears throat> मेरी करियर ढलान पे है, अभी चलो कुछ करना है तो चलो सोचते हैं क्या करना है, ये वो। मेरी करियर जब पीक पे है मैंने तब पॉलिटिक्स ज्वाइन की क्योंकि मुझे लोगों के लिए काम करना था, दैट्स इट. भगवान का दिया मेरे पास, I had name, fame, everything, I had everything. I मुझे सच में बोलती पॉलिटिक्स से एक्स्ट्रा कुछ पाना नहीं था मुझे।
तो नेम फेम आपके पास है तो पॉलिटिक्स में आने का क्या इरादा था आपका?
यही मैं ये यही मुझे ख़त्म करने दे, uh, यही बोल रही हूँ, मुझे extra I I I am I can not get anything extra from politics, right? I just have one motive, that is serving for people, because I already, people already know me, people already know my face. I, wherever in Bengal I go, people know me. So uh, what extra will I get? And uh, if I am joining politics today, अगर मैं आज पॉलिटिक्स ज्वाइन कर रही हूँ तो मेरा एक ही मुद्दा है, मेरा मेरी एक ही कोशिश होगी कि मैं लोगों के लिए काम करूँ, दैट्स इट. और uh, जब आप एक पॉलिटिकल जगह पे होते हो तो आपका होराइजन भी बढ़ जाता है, ताकि uh, आप uh, कल शायद मैं दो लोगों का दो लोगों को हेल्प करती थी, कल शायद एनजीओ के दस लोगों को हेल्प करती थी या फिर पंद्रह लोगों को हेल्प करती थी, अभी अठारह लाख से ज़्यादा लोगों को हेल्प कर पाऊँगी। सो या
लेकिन आप और आपकी जो संसद में कुलीग है, नुसरत जहाँ की बात कर रहा हूँ मैं, दोनों ने जब से आप मेंबर बनी है, आप ज़्यादा सोशल मीडिया पे फॉलोअर्स बढ़ रहे हैं आपके, तो ऐसे में काम करने का वक्त आप कैसे निकालेंगे और संसद को समय कैसे देंगी आप फिल्मों के साथ साथ?
जी, I always believe in one thing that मैंने ये पहले भी कहा था, मैं ये मानती हूँ और uh, मैं ये हमेशा बोलती हूँ, if you rust, if you rest you rust. मतलब अगर आप ज़्यादा रेस्ट करोगे ना तो आपको जंग लग जाएगी। ये बात मैं जब कॉलेज uh, में थी किसी ने कहा था मुझे, सो ये बात मेरे हमेशा दिमाग में रहती है। मैं मैं जब कैंडिडेट डिक्लेयर हुई थी तब लोगों ने कहा कैंपेन नहीं जाएगी, किसी ने कहा जीतने के बाद कॉन्स्टिट्यूएंसी नहीं जाएगी, किसी ने कहा पार्लियामेंट जाएगी नहीं जाएगी, पार्लियामेंट में अटेंडेंस नहीं होगा, ये नहीं करेगी। When we are doing everything, when we are also doing our films, we are also doing our brand. Yesterday I was shooting for my brand. कल मैं अपने ब्रांड के लिए शूट कर रही थी। मैं अभी जाके अपना शूटिंग रिज्यूम करूँगी सात दिनों में। अभी मैं पार्लियामेंट में हूँ, दस दिन पहले भी पार्लियामेंट में थी, बीच में मैं बाहर गई थी कुछ काम के लिए, उसके पहले मैं कॉन्स्टिट्यूएंसी विजिट में गई थी। So if you want to work, if you want to balance everything, you can.
तो संसद में कितना समय देने का इरादा है आपको?
देखिए, ये तो अभी मैं बोल नहीं पाऊँगी, बट ज़्यादा से ज़्यादा समय, क्यों because now I don't have work pressure right now. और सांसद दो में it's like some sessions, so मुझे लगता है अगर एडजस्ट कर पाएँ सब कुछ तो इस uh, ये ये सेशन जैसे हम लोगों ने टाइम दिया, नेक्स्ट सेशन भी हम डेफिनेटली टाइम देंगे। ऐसा नहीं है कि हम सांसद आना नहीं चाहते, because it's like a school and we get to learn so many things. When you see prime minister talking in front of you, when you see finance minister talking, when you see rail minister talking, when you see your entire cabinet talking, so it's a learning process and we are so young. तो uh, सीखने के लिए तो कोई उम्र नहीं होती, सीखने के लिए कोई लाइक uh, कोई ऐसा नहीं होता। सो, अच्छा लगता है पार्लियामेंट जाना, सो इसीलिए। और winter session, we are I am just waiting for the winter session और that's it.
आपका रोल मॉडल कौन है?
I always believe in one thing that सबके लिए किसी somebody is is like Mother Teresa, somebody is like their own mother, but मेरे लिए रोल मॉडल इज़ लाइक हर दिन मैं जिससे मिलती हूँ, जो मुझे प्रेरणा देते हैं, हर एक इंसान आ, मेरे लिए रोल मॉडल है। तो चाहे वो आ, मेरी माँ क्यों ना हो, चाहे वो मेरी टीचर क्यों ना हो, चाहे जो मेरे घर पे हाउस वेल हेल्प है जो ये ख्याल रखती है कि मैं ठीक से खाना खाऊं, वो क्यों ना हो, चाहे मैं बाहर काम पे जिन लोगों से मिलती हूँ जो चौबीसों घंटे काम करती हैं अपना फैमिली सेटल करने के बाद, वो मेरे लिए प्रेरणा है। मैं बाहर रास्ते पे जब देखती हूँ लोगों को जो अपने बच्चों को एक हाथ में पकड़ के एक हाथ में सब्ज़ी की थैली लेके रोड क्रॉस करते हैं, वो मेरे लिए प्रेरणा है। सो एक प्रेरणा नहीं है मेरी, I have lots of inspiration which I take from day to day people.
तो मिमी जी, Rajya Sabha TV को आपने वक्त दिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
जी जी।
ये थी Mimi Chakraborty, जिन्होंने बड़ी बेबाकी के साथ में तमाम आ, सवालों का जवाब दिया। इनका मानना है कि हम धीरे-धीरे अपने पत्तों को खोलेंगे, लोकप्रियता की बुलंदी पे है, इन्हें अब सिर्फ समाज सेवा के ज़रिए ही अपने नाम और काम दोनों को आगे बढ़ाना है। फिलहाल इस कड़ी में इतना ही। मुझे दीजिए मेरी पूरी टीम के साथ इजाज़त। नमस्कार, देखते रहिए Rajya Sabha TV.